पानी की गुणवत्ता जांचने के लिए जनस्वास्ते विभाग की मोबाइल वोटर टेस्टिंग लेबरेट्री वेन करनाल के घरोंडा पहुंची है मोबाइल वेन ने घरोंडा शेत्र के चार गाउं से पानी के सेंपले कत्रित किये हैं हाई टेक उपकरणों से लेस मोबाइल लेब वेन पानी की ग्यारे पैमानों पर जांच करेगी दो दिनों तक मोबाइल वेन विभिन गाओं की रेंडम सेंपलिंग करेगी और अपनी रिपोर्ट सरकार को भेजेगी जनस्वास्तर विभाग की मल्टी पैरामीटर सिस्टम से लेस मोबाइल वोटर टेस्टिंग लेबोरेटरी वेन ने बीजना, संभालका, उपली वेर रसीन गाओं से सेंपल लिए हैं लेब एक्सपर्ट के मताबिक मल्टी पैरामीटर सिस्टम से लेस इस मोबाइल वेन में पानी की गुणवत्ता की जाच करने के लिए विशलेशक, सेंसर, जाच और उपकरन लगाए गए हैं जो 11 पैरामीटर पर जाच करती हैं लेब कैमिस्ट चंदरप्रकाश ने बताया की पानी की गुणवत्ता मुख्य रूप से टोटल डिसॉल्ड सॉलिड फ्लोराइड नाइट्रेट आयरन और शारियता जैसे घटकों से प्रभावित होती हैं उन्होंने बताया की मोबाईल वोटर टेस्टिंग लेब लोकेशन ट्रैकिंग के लिए जीपियस इन बुल्ड है लेब पानी के नमूनों की पीएच, शारियता, टीडियस, कठोरता, अवशिष्ट क्लोरीन, जस्ता, नाइट्रेट, फ्लोराइड, टर्बिडिटी और सुक्षम जैविक परिक्षन जैसे विभिन जल गुणवत्ता मापदंडों को मापले में सक्षम है ये मोके पर ही पानी की गुणवत्ता की समस्या को जल्द से पहचानने में मदद करती है उन्होंने बताए कि इस मोबाइल वैन में पूरी तरह से स्वचालित सेंसर आधारित विशलेशन है जो केंद्रिय रूप से कमांड किये गए सोफ्ट्वेर द्वारा नियंत्रित किया जाता है मोबाइल लैब में LED डिस्प्ले यूनिट विशलेशन के तुरंत बाद परिनामों का एक त्वरित प्रदर्शन देता है उन्होंने बताए कि दो दिनों में जितने भी सेंपल लिए जाएंगे उनकी गुणवत्ता की जांच की जा रही है इन सभी सेंपलों की रिपोर्ट उच्चादिकारियों के मार्फत सरकार तक भेजी जाएगी यदि किसी तरह की दिक्कत है तो उसकी सुधार में दिशा में का रिखिया जाएगा सरकार का उद्देश है कि सभी लोगों को पीने का स्वच पानी मिले सर बताए जो ये लैब आई है इसका क्या परपस है और अब तक क्या कुछ टेस्टिंग की देगी ये स्टार्टिंग हमारे दो अप्टूबर 2020 को सीएम साब आयाने के वह स्टार्ट किये थे इस मिशन को और इसका मिन दो परपस थे फर्स्ट परपस की जो भी से पिय य्जबी पर वहिड कर रही है आपको प्हार में वियर कर रही तो हमारी कामारे की को से इसाफ है बेपर विस्टोर करने शेफ करने वो आ पी शिपिसे गाड़ी को युष दोपरपस की जा रही है इससे टेस्टिंग विह तो आज कितने गाउं आप लोग ने चाहर गाउं किये एक उपली है और रसीम विजना और समाल का इसकी टेस्टिंग करने पर पाया गया कि यह बिल्कुल गूड क्रिंडिशन में है इस बिने में कोई प्रोल्म नहीं कितने दिन वैन रहे गिया अपर यहां पर अभी तो ओडर करनें सा ओडर के अभी चार-पांस दिन रोगने की कितने गाओं एक दिन में टेस्ट किया जारे एक दिन में 5-6 पूसिबल हो पाती है कि टेस्टिंग में टाइम लगती है तो लोगों को क्या संदेश होगा आप की तरफ से लोगों को संदेश तो यही होगी कि क्वालिटी मेंटेन करना हमारी रिस्पोंसलेटी है और कि सब्सक्राण आप के आइसे कि लिए खेल रहे हैं कि यह चीज correct क्यूंप करनी होगी है और समय टाइम के वाधको और यह आपको थोड़ा सा पुब्लिक को होनी चाहिए कि इस पर हम थोड़ा कंट्रोल करें और बेर्थ पानी ना बाहा है क्योंकि यह आपके लोकलिटी से ही प्रोवाइड कराई जा रही है आप बेर्थ बेस्ट करिए बेस्ट करियेगा तो कलके ड़ेट में आपको बहुत बड़ी इस प्रोब्लम क्रिएट होने वाद है ऐसी ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइज शेर और सुच्राइब करें हैंने वाल जबड़ी बेंक्वेट अंटरप्राइब